नमस्कार दोस्तों, मैं हूं अर्पित और एक बार फिर से आपका स्वागत है। आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे वरुण गांधी के बारे में, जो वैसे तो गांधी खानदान के हैं, लेकिन फिलहाल भारतीय जनता पार्टी की तरफ से पीलीभीत के सांसद हैं। लेकिन समस्या नई ये आ रही है कि ना तो वरुण गांधी भारतीय जनता पार्टी में सहज महसूस कर रहे हैं, ना ही ये पार्टी ही इनको पसंद कर रही है। इसलिए ये साथ ज़्यादा देर चलने वाला है नहीं। वरुण गांधी खुद अपनी तरफ से लगातार सरकार की आलोचना करते रहे हैं और इस बात की पूरी पूरी उम्मीद है कि इन्हें पार्टी टिकट नहीं देगी। ऐसे में उम्मीद है कि ये अमेठी से निर्दलीय प्रत्याशी के रूप में चुनाव लड़ेंगे। इसके पीछे वजह यह है कि कांग्रेस भी वरुण गांधी को अपनी पार्टी में शामिल करने को तैयार नहीं है, क्योंकि जब ये भारतीय जनता पार्टी में गए थे तो इन्होंने मुस्लिमों के खिलाफ बहुत सी ऐसी बातें करी थीं जिसकी वजह से कांग्रेस इन्हें वापस नहीं लेना चाहती है। असल में एक वजह यह भी है कि अगर पार्टी में एक और गांधी शामिल हो जाएगा तो वो राहुल गांधी के लिए भविष्य में चुनौती बन सकता है, उनका प्रतिद्वंदी बन सकता है पार्टी पर नियंत्रण के लिए। यही वजह है कि ये कांग्रेस में जा नहीं सकते हैं। तो उम्मीद ये जताई जा रही है कि ये निर्दलीय प्रत्याशी के रूप में अमेठी से चुनाव लड़ेंगे, क्योंकि पिछले लोकसभा चुनाव में राहुल गांधी की अमेठी में बहुत ही बुरी तरह से हार हुई थी। स्मृति ईरानी ने बहुत एक समझ लीजिए कि बिल्कुल सारी सबको चकित करते हुए इन्हें हरा दिया था इस लोकसभा चुनाव में। राहुल गांधी वर्तमान में केरल के वायनाड से सांसद हैं और अभी तक कुछ स्पष्ट नहीं हुआ है कि इस बार वो वायनाड और अमेठी दोनों जगह से चुनाव लड़ेंगे या फिर सिर्फ वायनाड से लड़ेंगे या सिर्फ अमेठी से लड़ेंगे। उम्मीद यही जताई जा रही है कि क्योंकि अगर राहुल गांधी हार जाएंगे तो काफ़ी उससे बेइज्जती होगी, कांग्रेस के जो है जो नेता हैं, जो उनके कार्यकर्ता हैं, उनके मनोबल पर भी इसका बुरा असर पड़ेगा, जिस वजह से राहुल गांधी अमेठी से चुनाव लड़ने का रिस्क लेने से बचना चाह रहे हैं, क्योंकि अगर एक बार हार गए तो दूसरी बार भी हार सकते हैं। लेकिन जहां तक हमारी जानकारी है, हम लोगों का नेटवर्क है, वो तो हमें यही बताता है कि अगर राहुल गांधी लड़ेंगे तो वो अमेठी से निश्चित रूप से आसानी से जीत जाएंगे। लेकिन फिर भी अब वो बड़े नेता हैं, रिस्क लेने से बचना चाहते हैं। तो ऐसे में अगर वरुण गांधी जो अमेठी का किला है वो जीतकर गांधी परिवार को देते हैं तो शायद इस तरीके से उनकी कांग्रेस में एंट्री हो सकती है। इस बारे में आपका क्या कहना है मुझे कमेंट सेक्शन में बताइएगा। लेकिन मैं आपको सबसे पहले इस खबर का सोर्स बताना चाहता हूं कि कहां से ये खबर आई है।
तो जैसा कि आप देख सकते हैं कि यहाँ पर जैसा मैंने आपसे कहा था, आप देखिए वरुण गांधी, यहाँ पर इनसे जुड़ी हुई खबर है कि वरुण गांधी कांग्रेस के संपर्क में हैं, सुल्तानपुर या अमेठी से चुनाव लड़ सकते हैं और निर्दलीय लड़ने पर कांग्रेस इन्हें समर्थन दे सकती है। यानी कि अगर एक निर्दलीय प्रत्याशी के रूप में वरुण गांधी सुल्तानपुर या अमेठी से लड़ते हैं तो कांग्रेस इन्हें समर्थन देगी। लेकिन अगर कांग्रेस से वापस से जुड़ना चाहते हैं वरुण गांधी तो उन्हें कुछ बड़ा करना होगा। सुल्तानपुर से लड़ना कोई बड़ी बात नहीं है। अगर rahulgadhi फैसला करते हैं कि वो नहीं लड़ेंगे अमेठी से, तो सबसे अच्छा गिफ्ट जो वरुण गांधी अपने परिवार को, बड़े भाई rahulgadhi को दे सकते हैं, वो है अमेठी की लोकसभा सीट। इसके अलावा और कुछ नहीं। तो दोस्तों, ये था आज का हमारा खबर, और आपको जो भी लगता हो इसके बारे में आप हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं। आज के लिए बस इतना ही, धन्यवाद।